Welcome to ITI mechanical guru. Friends, आज से हम chapter wise question answer solve करने वाले हैं। तो चलिए सेफ्टी जो हमारा चैप्टर है उससे उसके क्वेश्चन आंसर को हम solve करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिजली की आग खालिस्तान प्रकार की होती है। ऑप्शन है class A, class B, class C और क्लास डी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा क्लास डी। जो बिजली से चल लगने वाली आग होती है वह हमारी क्लास डी प्रकार की आग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लकड़ी की आग खालिस्तान प्रकार की होती है। ऑप्शन है class A, class B, class C और क्लास डी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा क्लास ए। जो लकड़ी से लगने वाली आग होती है वह क्लास ए में ए का प्रकार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तेल की आग खालिस्तान प्रकार की होती है। ऑप्शन है class A, class B, class C और क्लास डी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा क्लास बी। तेल की जो आग होती है, तेल से जो लगती है जो आग, वह क्लास बी प्रकार की आग में आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस की आग खालिस्तान प्रकार की होती है। ऑप्शन है class A, class B, class C और क्लास डी। तो जो गैस से लगने वाली आग होती है वह हमारी क्लास सी प्रकार की आग आ, में आती है। तो जितने भी आग के प्रकार हैं, चारों प्रकार आपको याद रखना है और वह किस किस से लगते हैं वह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली की आग खालिस्तान Fire extinguisher से बुझाई जाती है। तो ऑप्शन है soda acid, halon, foam fire और ड्राई पाउडर। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा हेलोन एक्सटिंग्विशर। हेलोन एक्सटिंग्विशर से बिजली की जो आग होती है वह बुझाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लकड़ी की आग खालिस्तान Fire extinguisher द्वारा बुझाई जाती है। ऑप्शन है CTC, carbon tetrachloride, foam fire, soda acid और ड्राई पाउडर। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा सोडा एसिड। सोडा एसिड से जो सोडा एसिड एक्सटिंग्विशर होता है उससे लकड़ी की आग को बुझाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आग के तत्व को हटाता है? ऑप्शन है ऑक्सीजन, ईंधन, रेत और ऊष्मा। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा रेत, क्योंकि ऑक्सीजन, ईंधन और ऊष्मा ये जब भी हम आग जलाते हैं तो उसमें ये ट्रायंगल में पाए जाते हैं, लेकिन रेत जो होती है वह आग को बुझाने का कार्य करती है, इसलिए ये आग के तत्व में नहीं आता है और ये हटाने का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी ओ टू गैस आग बुझाने में कब सफल नहीं है? ऑप्शन है खुली हवा की आग में, बंद कमरे की आग में, लकड़ी की आग में और उपरोक्त सभी में। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा खुली हवा की आग में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि खुली हवा की जो आग होती है वहाँ पर हमारी ऑक्सीजन उपस्थित रहती है, तो जिसके कारण से वह सी ओ टू उतने तरीके से कार्य नहीं कर पाती और आग जल्दी नहीं बुझा पाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरक्षात्मक सुरक्षा चिन्हों से पता चलता है। ऑप्शन है खेल का मैदान, स्कूल या अस्पताल से, कार्यालय और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा स्कूल या अस्पताल। जो सुरक्षा सूचनात्मक चिन्ह होते हैं उनसे हमें स्कूल या अस्पताल का पता चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में दर्शाया गया चिन्ह, इस प्रकार का आपको चिन्ह दर्शाया गया है तो आपको ये बताना है। तो जि, जितने भी ये चिन्ह हैं चार प्रकार के, वो आपको याद कर लेना है। ऑप्शन है आदि आदेशात्मक, निषेधात्मक, चेतावनी चिन्ह और सूचनात्मक चिन्ह। तो इस ये ऑप्शन जो आपको चित्र में दिया गया है ये आदेशात्मक चिन्ह है, या इसे इंग्लिश में मैंडेटरी साइन बोलते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, जो आपको भाई बैकग्राउंड दिख रहा है वो वृत्ताकार आकृति का होता है और ये काला बैकग्राउंड होता है और उसके ऊपर जो चिन्ह होता है वह सफ़ेद चिन्ह होता है। ये मैंडेटरी साइन का वो संकेत होता है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में दर्शाया गया चिन्ह है। तो जैसा कि आप चित्र देख रहे हैं तो इसको आपको बताना है। तो इसके ऑप्शन है चेतावनी, सूचनात्मक, निषेधात्मक और आदेशात्मक। तो जैसा कि आपने चित्र में देखा था उसका जो बॉर्डर था वो लाल कलर का था और जो गोल में बॉर्डर था और क्रॉस में एक लाल पट्टी थी। तो वह जो होते हैं प्रोहिबिशन साइन अर्थात निषेधात्मक चिन्हों में आते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो निषेधात्मक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में दर्शाया गया चिन्ह है। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं त्रिभुजाकार आकृति है, काले कलर का बैकग्राउंड वो है, उसका बॉर्डर है और अंदर भी काले रंग के साइन है और सफ़ेद बैकग्राउंड है। तो इसको आपको बताना है। इसमें है ऑक्सीजन, ईंधन, रेत और ऊष्मा। तो इसमें आपको बताना है। इस क्वेश्चन के जो हैं वो ऑप्शन मैच नहीं कर रहे हैं। तो ये जो चित्र में आपको दिखाया गया है चिन्ह वो रिस्क ऑफ इलेक्ट्रिक शॉक, यानी ये एक चेतावनी चिन्ह है जो हमें बताता है कि यहाँ विद्युत झटके, विद्युत का खतरा है, यहाँ पर आपको विद्युत का झटका लग सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में दर्शाया गया चिन्ह है। तो आपको ये बताना है कि चित्र में कौन सा चिन्ह दर्शाया गया है। तो ये आपको ऑप्शन है निषेधात्मक, चेतावनी, आदेशात्मक और सूचनात्मक। तो ये आपको सूचनात्मक चिन्ह के अंतर्गत आता है, क्योंकि इंफॉर्मेशन साइन में क्या होता है, जो वर्गाकार आकृति में होता है और इसका जो बैकग्राउंड आप देख रहे हैं वो हरा होता है। ये वाला जो बैकग्राउंड होता है वो हरा होता है और इसकी जो आकृति होती है वह सफ़ेद रंग की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में दर्शाया गया चेतावनी चिन्ह खालिस्तान दर्शाता है। तो यहाँ पर आपको बताना है क्या दर्शाता है। ऑप्शन है आग का खतरा, विस्फोट का खतरा, ओवरहेड भार, सामान्य चेतावनी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ओवरहेड भार। ऊपर जो ओवरहेड भार होता है वो यहाँ पर दर्शाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका भारी मशीनों को खिसकाने में प्रयोग नहीं होता है। होइस्ट, क्रेन, and sling winches and crowbar and rollers. तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा होइस्ट। होइस्ट मशीन जो होती है वह भारी मशीनों को खिसकाने में इसका प्रयोग नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेलोन एक्सटिंग्विशर का दूसरा नाम खालिस्तान है। तो हेलोन एक्सटिंग्विशर का जो दूसरा नाम होता है वो होता है सी टी सी एक्सटिंग्विशर, यानी कार्बन टेट्राक्लोराइड जो एक्सटिंग्विशर होता है वो इसका नाम होता है, या इसे बी सी एफ एक्सटिंग्विशर भी बोलते हैं, ब्रोमोक्लोराइड फ्लूरोमेथेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओवरहेड लोड से सुरक्षा देता है। ऑप्शन है गॉगल्स, ग्लव्स, लेदर शूज़ और हेलमेट। तो ओवरहेड का जब भी खतरा होता है तो हमें हेलमेट से सुरक्षा मिलती है। हेलमेट को हम सर पर लगा लेते हैं तो जब भी कोई ऊपर से वस्तु गिरती है तो हमारी सुरक्षा हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल की आग को बुझाते समय खालिस्तान का प्रयोग नहीं करना चाहिए। ऑप्शन है पानी, dry powder extinguisher, C O two, foam fire extinguisher. ITI की दृष्टि से और कॉम्पिटेटिव एग्जाम की दृष्टि से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा ऑप्शन ए, पानी। तेल की आग को पानी से नहीं बुझाना चाहिए, क्योंकि पानी से जब भी हम तेल की आग को बुझाते हैं तो तेल के ऊपर पानी तैरता रहता है और आग बुझती नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भार हटाते समय निम्न में से कौन किस सावधानी को ध्यान में रखना आवश्यक होता है? ऑप्शन है कोबार से लीवरेज अधिक प्राप्त करने के लिए बीज का प्रयोग करना, रोलर प्रयोग करते समय भार को मोड़ने के लिए रोलर्स को कोण पर आगे की तरफ लगाएँ, भार हटाते समय हाथों व पैरों को कुचलने से बचाएँ और उपरोक्त सभी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेतावनी चिन्ह खालिस्तान आकृति के अंदर बने होते हैं। ऑप्शन है वर्ग, त्रिभुज, वृत्त और आयत। तो ये आपको बताना है। तो चेतावनी चिन्ह होते हैं वो त्रिभुज की आकृति में बने होते हैं, जैसा कि अभी आपने देखा था। आदेशात्मक चिन्ह किस आकृति के अंदर बने होते हैं? ऑप्शन है त्रिभुज, आयत, वृत्त और वर्ग। तो जो आदेशात्मक चिन्ह होते हैं वह हमारे वृत्त की आकृति के अंदर बने होते हैं और इन्हें हम मैंडेटरी साइन भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निषेधात्मक चिन्ह खालिस्तान आकृति में बने होते हैं। ऑप्शन है त्रिभुज, वृत्त और क्रॉस बार, वर्ग और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो निषेधात्मक चिन्ह होते हैं वह इसमें बने होते हैं वृत्त या क्रॉस बार में। उनके ऊपर वृत्त होता है, उसमें एक लाल कलर की क्रॉस बार होती है।
इस, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पी पी ई एस का अर्थ है। ऑप्शन है public private entrepreneurship, personal protective equipment, personal protective employment और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में, निम्न में से कौन सॉफ्ट स्किल से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है रिजिडिटी, कॉन्फिडेंस, क्रिएटिव थिंकिंग और इफेक्टिव कम्युनिकेशन स्किल। तो इसका आपको राइट आंसर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है रिजिडिटी। रिजिडिटी जो होता है वो सॉफ्ट स्किल से संबंधित नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइव एस सिस्टम को किस देश द्वारा चलाया गया है? ऑप्शन है चीन, रूस, भारत और जापान। तो इसका जो राइट आंसर है वो जापान है। फाइव एस सिस्टम आपने पढ़ा होगा, आपको काफ़ी अच्छे से ध्यान होगा। जापान द्वारा ये चलाया जाता है और प्राइवेट कंपनियों में काफ़ी इसकी डिमांड रहती है और आपको ये प्राइवेट कंपनियों में देखने को मिलेगा। यदि आप फाइव एस का सही से उपयोग करते हैं तो प्राइवेट कंपनी में आपकी जॉब जल्दी लग जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइव एस में अनावश्यक या फालतू वस्तुओं को हटाना खालिस्तान का अर्थ है। ऑप्शन है से, सेक्शन, सीरी, सीसो और सिटसुके। यहाँ पर तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा सीरी। फालतू वस्तुओं को जब भी हम हटाते हैं तो वह सीरी के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइव एस में आवश्यक वस्तुओं को क्रम में सेट करना खालिस्तान होता है। तो ऑप्शन है सीरी, सीसो, सीटोन और सिटसुके। तो जब भी हम आवश्यक वस्तुओं को क्रम में सेट करते हैं तो उसके हम सीटोन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइव एम फाइव एस में वर्कशॉप कार्यस्थल को साफ सुथरा रखना खालिस्तान होता है। ऑप्शन है सिटसुके, सिकेटसु, सीसो और सीटोन। तो जब भी हम वर्कशॉप में कार्यस्थल को साफ सुथरा रखते हैं तो वह सीसो के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइव एस में मशीनरी और उपकरणों को हमेशा वर्किंग कंडीशनों में रखना होता है तो उसे कहते हैं। ऑप्शन है सीटोन, सिटसुके, सीसो और सिकेटसु। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा सिटसुके। सिटसुके के अंतर्गत हम मशीनरी उपकरणों को हमेशा वर्किंग कंडीशन में रखते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइव एस में वर्कशॉप कार्यस्थल की सफाई का निश्चित स्तर बनाए रखा जाता है जिसे कहते हैं सिटसुके, सीसो, सीसो और सीरी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा सिटसुके। सिटसुके के अंतर्गत हम निश्चित स्तर, सफाई का एक निश्चित स्तर बनाए रखते हैं। फाइव एस पर हमने एक स्पेशल वीडियो भी बनाई है, वो तो आप आई बटन में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आग को निम्न में से किस वर्ग में रखा जाता है?
ऑप्शन है दो, एक, चार और तीन। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा चार। आग को चार प्रकार होती हैं, class A, class B, class C और क्लास डी। वर्ग, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग ए में खालिस्तान से लगी आग होती है। तो जैसा कि आपने पढ़ा है तो वर्ग ए में कौन सी आग लगी होती है? ऑप्शन है तरल पदार्थ, लकड़ी, कागज, गैस और विद्युत। तो जो क्लास ए की फायर होती है वो हमारी लकड़ी या कागज से बन लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग बी में खालिस्तान से लगी आग होती है। ऑप्शन है गैस, विद्युत, तरल पदार्थ और लकड़ी व कागज। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा तरल पदार्थ। तरल पदार्थों से जो भी आग लगती है वो वर्ग बी में आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग सी में खालिस्तान से लगी आग होती है। ऑप्शन है लकड़ी व कागज, तरल पदार्थों, विद्युत व गैस। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा गैस। वर्ग सी में या क्लास सी में हमें गैस से लगी हुई आग आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग डी में खालिस्तान से लगी आग होती है। ऑप्शन है विद्युत, लकड़ी व कागज, गैस व तरल पदार्थों से। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा विद्युत। विद्युत से लगी जो आग होती है वह क्लास डी की फायर में आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत से लगी आग को बुझाया जाता है। ऑप्शन है पानी से, ड्राई पाउडर एक्सटिंग्विशर से, सोडा एसिड एक्सटिंग्विशर से और सीटीसी Fire extinguisher से। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा सीटीसी Fire extinguisher से। इस पर भी हमने अलग से वीडियो बनाई है, आग एवं आग के प्रकार और अग्निशामक यंत्र। यदि आपने नहीं देखी है तो आई बटन में जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस से लगी आग को निम्न में से किस यंत्र से बुझाया जाता है? ऑप्शन है ड्राई पाउडर अग्निशमनक यंत्र द्वारा, सीटीसी अग्निशमनक यंत्र द्वारा, पानी द्वारा और उपरोक्त तीनों द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ड्राई पाउडर अग्निशमक शमनक यंत्र द्वारा गैस से लगी आग को बुझाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सीओ टू का प्रयोग खालिस्तान प्रकार की आग बुझाने के लिए करते हैं। तो सीओ टू का जो प्रयोग करते हैं हम, ऑप्शन है class A, class C, class D और क्लास बी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा क्लास बी। क्लास बी की जो आग होती है उसका प्रयोग हम लकड़ी मतलब सी ओ टू का प्रयोग करते हैं क्लास बी की आग को बुझाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोम एक्सटिंग्विशर का प्रयोग खालिस्तान प्रकार की आग बुझाने के लिए करते हैं। ऑप्शन है class B, class D, class A और क्लास सी। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है क्लास बी। फोम एक्सटिंग्विशर का प्रयोग हम क्लास बी प्रकार की आग बुझाने के लिए करते हैं। सोडा एसिड एक्सटिंग्विशर का प्रयोग खालिस्तान प्रकार की आग बुझाने के लिए करते हैं। तो ऑप्शन है class D, class C, class B और क्लास ए। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है हमारा क्लास ए। क्लास ए जो होती है लकड़ी या कागज़ से लगी हुई आग होती है, तो उसका प्रयोग हम सोडा एसिड एक्सटिंग्विशर से बुझाते हैं।
यहाँ पर हमारे सेफ्टी चैप्टर के अंतर्गत जो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हमारे कंप्लीट होते हैं। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमने फायर बेस पर और आग एवं अग्नि के प्रकारों पर और अग्निशामक यंत्रों पर अलग से वीडियो बनाई है, वो आपका आई बटन पर जाकर देख सकते हैं। और कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी के लिए हमारे जो चैनल है वो उसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमारे चैनल पर सभी प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करवाई जाती है, मतलब टेक्निकल में, और करंट अफेयर्स भी पढ़ाया जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।